हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त Drkanhaiya, bikaner rajasthan से। दोस्तों, आज एक बहुत ही खूबसूरत से टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं कि जो हो रहा है वो सही है, वो पॉजिटिव है, तो फिर इतनी परेशानी क्यों, इतनी एंजाइटी क्यों, इतनी घबराहट क्यों, इतना दुख क्यों, इतनी सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स क्यों? इसी के ऊपर हम पूरा अच्छे से डिटेल में बातचीत करने वाले हैं। इसको बहुत अच्छे से समझिएगा, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करिएगा। दोस्तों, ये जो लाइन है कि जो हो रहा है सही हो रहा है, ये किस रेफरेंस पे बोली जा रही है, किस तरह से बोली जा रही है, इसको थोड़ा समझने की जरूरत है। दोस्तों, नेचर के अंदर, प्रकृति के अंदर कोई भी घटना, कोई भी हैपनिंग जब होती है तो एक तो इस घटना से रिलेटेड स्टेटमेंट है और एक जो है कि इस घटना को हम किस तरह से परसीव करते हैं, मतलब हमारा इस घटना को लेकर दृष्टिकोण है। इनसे रिलेटेड दो चीजों के ऊपर यहां पे बात है, एक तो घटना के होने के बारे में और एक इस घटना के परसेप्शन के बारे में। तो जो घटना है उस घटना के होने के जो भी कारण है, उन कारणों के अनुसार ये घटना हो रही है। कोई भी जो घटना घटित होती है वो हमेशा किसी ना किसी कारण से ही होती है, बिना किसी कारण के कोई भी घटना घटित नहीं होती। इस प्रकृति के अंदर किसी भी प्रकार का कोई जादू या मैजिक नहीं है। हर एक चीज के होने की कुछ ना कुछ वजह होती है, बेवजह कुछ भी नहीं होता। तो ये जो लाइन बोली जा रही है कि जो भी हो रहा है सही हो रहा है, ये इस होने के रेफरेंस में बोला जाता है। जो है सही है, जो हो रहा है वो पॉजिटिव हो रहा है। ये जो पूरी नेचर है, ये जो पूरी प्रकृति है, ये पॉजिटिव के डायरेक्शन में ही बढ़ रही है, ये सही की डायरेक्शन में ही बढ़ रही है। ये है इस होने के रेफरेंस में, घटना के रेफरेंस में बोला जा रहा है। और ये जो घटना से रिलेटेड जो सही और गलत की जो ओपिनियन है, ये बोला जा रहा है हमारे परसेप्शन के रेफरेंस में, हमारे दृष्टिकोण के रेफरेंस में, हमारे नजरिए के रेफरेंस में कि हम उस चीज को किस तरीके से देखते हैं। हम उसको पॉजिटिव वे में देखते हैं, हम उसको नेगेटिव वे में देखते हैं। ये होता है हमारा परसेप्शन। ये हमारा पॉजिटिव हो सकता है, ये हमारा नेगेटिव हो सकता है। लेकिन जो घटना है, जो प्रकृति के अंदर जो कुछ भी हो रहा है, वो सारा पॉजिटिव ही है, वो सारा सही ही है। क्यों? क्योंकि उनके होने के जो भी घटनाएं, जो भी सिचुएशन, जो भी हालात, वो जो उस समय मौजूद थे वो थे, उसी का ही आउटकम वो इवेंट था। तो ये जो लाइन बोली जा रही है ये इस इवेंट के रेफरेंस में बोली जा रही है, इस घटना के रेफरेंस में बोली जा रही है। अब इस घटना को आप पॉजिटिव लेते हो, आप नेगेटिव लेते हो, ये डिपेंड करता है आपके पैटर्न्स के ऊपर कि आपके दिमाग के अंदर पैटर्न्स किस तरह के बने हुए हैं, आपका जो दिमाग है उसके अंदर आपका परसेप्शन कैसा बना हुआ है। अगर आपका परसेप्शन पॉजिटिव है तो ये जो इवेंट है, ये इवेंट आपको, ये जो प्राकृतिक घटना है, जो भी प्रकृति में, जो भी आपके आसपास के एनवायरनमेंट में हो रहा है, ये आपको यहां पर पॉजिटिव फील होगा।
ये आपको यहाँ पर क्या लगेगा, पॉजिटिव लगेगा। पॉजिटिव लगेगा तो आपको बहुत अच्छा अच्छा फील होगा, बहुत ही बेहतर महसूस होगा, आप बहुत ही अच्छा फील करोगे, बहुत ही ज्यादा हैप्पीनेस फील करोगे, आप अपने एनवायरनमेंट के साथ में कनेक्टेड फील करोगे। लेकिन अगर आपका परसेप्शन नेगेटिव है तो ये जो इवेंट है, ये इवेंट आपको नेगेटिव नजर आएगा, नकारात्मक नजर आएगा, आप बहुत ही ज्यादा लो फील करोगे, आप बहुत ही ज्यादा घबराहट महसूस करते हो, एंजाइटी महसूस करते हो, इनसिक्योरिटी फील करते हो, आप एंजाइटी है उसको अपने भीतर महसूस करते हो, एक अनईजीनेस सी फील करते हो, और आपका दिमाग जो है वो हमेशा एक पॉजिटिव की चाहत रखता है, तो वो इस पॉजिटिव की तरफ तो भागता है और इस नेगेटिव से दूर होना चाहता है। तो फिर आपका दिमाग इस नेगेटिव को हटाने की कोशिश करेगा और इस नेगेटिव को हटाने के चक्कर में दिमाग जो है वो किस में चला जाता है, हमारा ओवर थिंकिंग में चला जाता है। और जब हमारा माइंड ओवर थिंकिंग में जाता है तो ओवर थिंकिंग में जाने की वजह से हमारा जो दिमाग है वो एग्जॉस्ट हो जाता है। दिमाग एग्जॉस्ट होता है तो दिमाग के अंदर जो हैप्पीनेस न्यूरोकेमिकल है उसका लेवल कम हो जाता है और हमें फिर हैप्पीनेस फील नहीं हो पाती, मतलब हम एंजाइटी के अंदर चले जाते हैं। तो हमारा जो परसेप्शन है वो पॉजिटिव और नेगेटिव हो सकता है। इवेंट जो है वो इवेंट जैसा है वो वैसा ही, उसके हालात जैसे हैं वैसे ही है। इसको एग्जाम्पल के तौर पर समझिए कि जैसे मान लीजिए कि मुझे जुकाम लगा या बुखार आ गया, मुझे जुकाम लगा या बुखार आ गया, तो एक तो इसका ये प्रोस्पेक्ट हो सकता है कि यार ठीक है जुकाम लगा है, चलो ठीक है, जुकाम के अंदर हमारा बॉडी का जो इम्यूनिटी है शायद किसी कारणवश कम हो गया था, जिस कारण से जो एक्सटर्नल इन्फेक्शन है वो हमारी बॉडी पर हावी हो गए। तो अब ये जो जुकाम है इसके अंदर हमारी बॉडी के अंदर एंटीजन एंटर हुआ है, वो एंटीजन हमारी बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज क्रिएट करेगा, मतलब बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म क्रिएट करेगा, मतलब बॉडी का जो डिफेंस और ज्यादा मजबूत हो, डिफेंस और ज्यादा स्ट्रांग हो, तो उसके डिफेंस और ज्यादा मजबूत और ज्यादा स्ट्रांग होने की जो प्रक्रिया है वो कौन सी है, जुकाम और बुखार की प्रक्रिया है। तो मतलब बुखार जो है वो हमारी बॉडी के लिए एक पॉजिटिव आउटकम है, मतलब हमारी बॉडी का जो रिनोवेशन हो रहा है, हमारी बॉडी के अंदर जो भी डिफेक्ट पैदा हो गए थे इतने लंबे टाइम से, इम्यूनिटी जो डाउन हो गई थी, उस इम्यूनिटी को वापस से रिचार्ज करने की जो एक प्रक्रिया है वो क्या है आपका जुकाम और बुखार। तो आप इसको किस वे में ले रहे हो, यहां पर पॉजिटिव ले रहे हो। मतलब आप अगर इस तरह से एक्सप्लेन करते हो कि ठीक है जुकाम है कोई दिक्कत नहीं, बॉडी वापस से रिनोवेट हो जाएगी, बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो वापस से रिचार्ज हो जाएगा, वो और ज्यादा डिफेंसिव हो जाएगा, तो ये चीज आपको परेशान नहीं करती। क्यों? क्योंकि अभी आपने यहां पे इसको क्या एक्सप्लेन किया है, पॉजिटिव वे के अंदर एक्सप्लेन किया। अब जुकाम और बुखार वो तो जैसी घटना है वैसे ही है। अब बुखार क्यों है? क्योंकि भाई साहब आपकी इम्यूनिटी डाउन हुई है, तो बुखार होना एक सही है। क्यों? क्योंकि बॉडी की इम्यूनिटी डाउन थी, तो डाउन थी तो ये होगा ही होगा, इसको कौन रोक सकता है? अगर आपका बॉडी का इम्यूनिटी डाउन है और आपका एक्सटर्नल जो सराउंडिंग जो इन्फेक्शन है वो इससे मजबूत है, तो आपको क्या होगा, जुकाम या बुखार आपको लगेगा। अब लग रहा है, अब यहां पर ये क्या है, एक राइट इवेंट है। क्यों? क्योंकि उसके हालात थे तो हालात के अनुसार उसका क्या मिला आपको? आउटकम मिला। लेकिन इस हालात को अब यहां पर अगर आप पॉजिटिव एक्सप्लेन कर रहे हो तो आप इजी फील करोगे, जुकाम से आप लड़ोगे नहीं, इसको हटाने की कोशिश नहीं करोगे, ठीक है ये हुआ है, अब ये दो पांच दिन सात दिन जितने दिन रहेगा और उसके बाद में अपन नॉर्मल हो जाएंगे, ठीक है वापस नॉर्मेलिटी का हम आनंद लेने लग जाएंगे। तो ये तो है इसका पॉजिटिव। तो यहां पर ये जुकाम और बुखार ये हमें परेशान नहीं करता। लेकिन परेशान कब करेगा? अरे यार ये जुकाम क्यों हो गया, ये बुखार क्यों हो गया, ये नहीं होना चाहिए था, अब इससे तो मैं काम नहीं कर पाऊंगा, मेरा वर्क नहीं हो पाएगा, मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा, मेरा जो प्रोजेक्ट्स है वो सारे पेंडिंग रह जाएंगे, मैं लोगों से मिलना था, मीटिंग्स करनी थी, कुछ भी नहीं हो पाएगा, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। यहाँ पे ये हुआ ही क्यों? फिर हम क्या है कि कंटिन्यूसली जुकाम से लड़ना शुरू कर देते हैं। अब जुकाम से लड़ाई शुरू कर देते हैं, अब ये जुकाम है, हुआ है, इससे सारे काम खत्म होने वाले हैं, सारे काम खराब होने वाले हैं, तो हम इससे लड़ना शुरू कर देंगे कि अच्छा ये किसके कारण से हो रहा है, जुकाम की वजह से, जुकाम को हटाओ, ये क्यों हो गया, ये नहीं होना चाहिए था, ये क्यों हो गया, ये नहीं होना चाहिए था। अब हम इस जुकाम को हटाने की कोशिश करें, भाई साहब ये कैसे हटेगा? ये तो अपने हिसाब से ही हटेगा, जो भी पांच या सात दिन जो भी लगने हैं वो लग के ही हटेगा। लेकिन आप अगर यहां पर रॉन्ग परसेप्शन रखते हो, रॉन्ग दृष्टिकोण रखते हो, तो आप इससे लड़ना शुरू कर दोगे। आपकी लड़ाई पहले दिन भी चलेगी और उस लड़ाई में भी आप हारोगे। क्यों? क्योंकि ये तो पांच सात दिन में खत्म होने वाला है, आप पहले दिन इसको हटाने में लग रहे हो, नहीं यार मेरे तो सारे काम गड़बड़ हो रहे हैं, इसको हटाओ। तो पहले दिन हटाने की कोशिश करोगे, हटेगा तो नहीं, क्योंकि इसको तो सात दिन का समय लगना है। दूसरे दिन फिर लड़ाई लड़ोगे, फिर आप हारोगे, तीसरे दिन फिर लड़ाई लड़ोगे, आप हारोगे। तो लगातार हमारे हारने की प्रैक्टिस, हारने की एक आदत बनती चली जाती है और हम बहुत ज़्यादा हेल्पलेस फील करने लग जाते हैं। और जैसे ही हम हेल्पलेस फील करते हैं, हमारा दिमाग उस हेल्पलेसनेस से ओवरकम करने के लिए अपनी तरफ से एफर्ट्स डालता है और वो ओवर थिंकिंग का रूप ले लेता है। और वही हमारे अंदर क्या पैदा कर देती है? एंजाइटी पैदा कर देती है। वही हमारे अंदर घबराहट पैदा कर देती है, वही हमारे अंदर इनसिक्योरिटीज पैदा कर देती है, वही हमारे अंदर डर पैदा कर देती है। तो यहां पर ये क्या है? ये एक नेगेटिव एक्सप्लेनेशन है किसका? बुखार का, जुकाम का। तो यहां पर इस चीज को बहुत अच्छे समझ लीजिएगा कि ये जो लाइन बोली जा रही है ना कि जो हो रहा है सही हो रहा है प्रकृति के अंदर, तो वो इस रेफरेंस में बोला जाता है कि कारण जैसे थे उन्हीं कारणों के अनुसार क्या मिला, आउटकम मिला। तो ये तो है इस रेफरेंस में बोली जा रही है। और जो सुख और दुख, अच्छा और बुरा, खराब बढ़िया, ये जो बोला जा रहा है ये हमारे परसेप्शन के रेफरेंस में बोला जा रहा है। मतलब ये तो है जो घटना उसके रेफरेंस में है और उसको देखने वाला जो है उसके रेफरेंस में सुख और दुख को परिभाषित किया जाता है। घटना जो है वो सिंपल एक इवेंट है, वो एक घटना है, वो ना तो सुख वाली है ना दुख वाली, वो सिर्फ सिंपल एक इवेंट है, उसको किसी भी प्रकार का कोई क्लासिफिकेशन नहीं है। प्राकृतिक है, प्राकृतिक इवेंट जो जैसे हो रहे हैं उन सब के कारण है, उन्हीं के अनुसार हो रहा है। लेकिन हम जो हमारा दृष्टिकोण, उसको देखने का जो नजरिया है, उस नजरिए के आधार पर हम उसको सही और गलत में क्लासीफाई करते हैं, पाप और पुण्य में क्लासीफाई करते हैं, स्वर्ग और नर्क के आधार पर क्लासीफाई करते हैं, अच्छे और बुरे के आधार पर क्लासीफाई कर रहे हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव के आधार पर हम उसको क्या कर रहे हैं, क्लासीफाई कर रहे हैं, और उस क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग हमें अच्छा और बुरा महसूस होता है। तो सारा मामला जो डिपेंड कर रहा है वो किसके ऊपर है, हमारे परसेप्शन के ऊपर है। तो यहां पर जो सुख और दुख है वो परसेप्शन के ऊपर है, वो घटना से रिलेटेड नहीं है। इस चीज को यहां पर बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा, अंडरस्टैंड कर लीजिएगा। मतलब जितना भी मसला हमारी फीलिंग वाला डिपेंड करता है वो डिपेंड करता है हमारे न्यूरल पैटर्न्स के ऊपर। तो अगर हमारे न्यूरल पैटर्न्स पॉजिटिव है तो हम उसी सेम इवेंट के अंदर अच्छा महसूस करते हैं, उस सेम इवेंट से हम लड़ने की कोशिश नहीं करते। वो इवेंट है, ठीक है, पाँच सात दिन रेस्ट किया, उसके बाद वापस अपना काम शुरू कर दिया। और अगर हमारा परसेप्शन नेगेटिव है, पैटर्न्स नेगेटिव है, तो उसके अंदर हम उस इवेंट से लड़ना शुरू कर देते हैं, उस इवेंट से झगड़ा शुरू कर देते हैं और वो इवेंट हमारे दिमाग में रुक जाता है और वही हमारे अंदर एंजाइटी पैदा कर देता है। तो अगर हम हमारे पैटर्न्स नेगेटिव से पॉजिटिव के डायरेक्शन में ले आए तो हमारा जो परसेप्शन है वो क्या हो जाता है, पॉजिटिव हो जाता है, हम ईजी हो जाते हैं, हम हमारे एनवायरनमेंट के साथ में कनेक्टेड फील करने लग जाते हैं, अच्छा महसूस करने लग जाते हैं। तो ये जो पैटर्न्स का नेगेटिव से पॉजिटिव तक होने की जो यात्रा है, यही यात्रा है दोस्तों CBT की यात्रा। कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी के अंदर बेसिकली हम यही चीज सीखते हैं कि हम हमारे जो नेगेटिव पैटर्न्स है उनको हम पॉजिटिव में कैसे कन्वर्ट कर लें, क्योंकि प्रकृति में जैसा होना है, जो हमारे साथ में जो इवेंट्स हो रहे हैं वो तो हो ही रहे हैं, क्योंकि उनके जिनके जो कारण है उन कारणों के कारण जो चीजें होनी है वो तो होनी ही है। लेकिन उसके अंदर हम अच्छा फील करेंगे या बुरा फील करेंगे, बढ़िया महसूस करेंगे या खराब महसूस करेंगे, पॉजिटिव महसूस करेंगे या नेगेटिव महसूस करेंगे, that depends on our perception कि हम कैसे उसको देख रहे हैं, हम किस नजरिए से उसको देख रहे हैं। तो उसके लिए हमें हमारे पैटर्न्स को पॉजिटिव करने की जरूरत है, जिसके लिए हमें रेगुलर CBT की प्रैक्टिस करने की जरूरत पड़ती है। अगर हम कंटिन्यूसली CBT का प्रैक्टिस करते हैं, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी का, तो हम धीरे-धीरे अपने सारे नेगेटिव पैटर्न्स को किसमें कन्वर्ट कर लेते हैं, पॉजिटिव पैटर्न्स के अंदर कन्वर्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों हम लोगों ने हमारे जो नेगेटिव पैटर्न्स हैं, इन नेगेटिव पैटर्न्स को हम कैसे चेंज करें, क्योंकि चेंज करने के लिए पहले हमें यह पहचानना पड़ेगा कि ये बेसिकली नेगेटिव पैटर्न होता क्या है। तो इस नेगेटिव पैटर्न को हम कैसे आइडेंटिफाई करें, उसको कैसे करेक्ट करें, उसको कैसे पॉजिटिव में कन्वर्ट करें, इसके ऊपर हम लोगों ने एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा कोर्स लॉन्च किया हुआ है CBT का, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप अपने अंदर इंस्टॉल करके, जिसको सीख के आप अपनी साइकोलॉजिकल जो प्रॉब्लम्स है उसको पूरी तरह से खत्म करने में बहुत अच्छे से हेल्प ले सकते हो, अपने नेगेटिव पैटर्न्स को पॉजिटिव पैटर्न्स में कन्वर्ट करने में बहुत अच्छे से मदद ले सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।